हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। इंडियन आर्मी के अंतर्गत ग्रुप सी की ये वैकेंसियाँ आई है। जी हाँ दोस्तों, Army public school lansdowne के अंतर्गत सारी वैकेंसियाँ आपकी रहने वाली हैं। बात करेंगे इसकी लास्ट डेट की, सैलरी की, साथ ही आपको किस प्रकार का आपको form भरना है और कैसे आपको आवेदन पत्र भेजना होगा, इसकी चर्चा इस वीडियो में आपको करने वाले वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले चलते हैं हम अपनी vacancy कौन कौन सी और कितनी कितनी एजुकेशन इसमें मांगी गई है। तो दोस्तों चपरासी की पोस्ट के लिए आपकी एज 18 साल से 40 साल होनी चाहिए। वेतन नियमानुसार यानी दोस्तों उन्नीस हज़ार से लगभग बीस हज़ार से स्टार्टिंग है और छप्पन हज़ार रुपये तक आपको दिए जाएंगे। योग्यता आपकी टेंथ पास मांगी गई है। कुक की पोस्ट के लिए दोस्तों 18 से 40 साल और टेंथ पास मांगा गया है। सहायक कुक के लिए दसवीं पास आपसे मांगी गई है। मसालची के लिए दोस्तों दसवीं पास, वॉचमैन के लिए दसवीं पास, वाशरमैन की vacancy के लिए दसवीं पास आया। ये सिर्फ महिलाओं के लिए vacancy रहने वाली है, इसके लिए भी टेंथ पास आपसे मांगा गया है। ड्राइवर की पोस्ट के लिए दोस्तों आपका दसवीं पास होना जरूरी है। वहीं आपके पास भारी वाहन लाइसेंस होना जरूरी है, यानी दोस्तों हेवी लाइसेंस इसके अंतर्गत मांगा गया है। वार्डन के लिए vacancy आई है जिसके लिए स्नातक पास आपका होना जरूरी है। कंप्यूटर लैब टेक्नीशियन के लिए बारहवीं पास हुआ कंप्यूटर में डिप्लोमा आपका होना जरूरी है। लोअर डिवीजन क्लर्क की vacancy के लिए दोस्तों ये सैनिकों के लिए रिजर्व है दोनों वैकेंसियां, तो इसको हम स्किप कर देते हैं। बात करेंगे अपनी vacancy पर डिटेल से, लेकिन दोस्तों अगर आपने अब तक कोर्ट भर्ती रायपुर का Offline form नहीं चेक किया तो जाके जरूर चेक कीजिएगा। उसके अंतर्गत डायरेक्ट आपकी भर्ती रहने वाले हैं बिना किसी एग्जाम के। आरटीसी पास, दसवीं पास सभी महिला और पुरुष दोनों के लिए vacancy का वीडियो मैंने पब्लिश कर दिया है, तो जाके उम्मीद करता हूँ आप इसको जरूर चेक करेंगे और दोस्तों अपनी vacancy जरूर रिजर्व करेंगे। आपको दोस्तों क्या करना है, जो आपकी एज की काउंटिंग है दोस्तों, आपकी एज की काउंटिंग एक अप्रैल 2024 के अनुसार की जाएगी। अनुभवी आवेदकों को भूतपूर्व सैनिकों के लिए 57 वर्ष तक आप form भर सकते हो, लेकिन 21 से 18 से जो 40 साल है वो भी मैं सोचता हूँ काफ़ी एज इसके अंतर्गत दी गई है। आपका जो आवेदन शुल्क है दोस्तों एक सौ पचास रुपये लिया जाएगा, यानी दोस्तों आप जो form भरोगे उसके लिए Army public school lansdowne के पक्ष में S B I lansdowne zero five eight nine के पक्ष में आपको एक सौ पचास रुपये का बैंक ड्राफ्ट कटवाना होगा और form जब भेजते हो उसके साथ में स्लिप लगा के भेजना होगा। आपको दोस्तों भेजना कहाँ पे है तो principal army public school lansdowne district Pauri Garhwal two four six one double five Uttarakhand के एड्रेस पते पर भेजना है। मैं सजेशन आपको यही करूंगा दोस्तों, जो आप भेजते हो स्वयं सत्यापित डॉक्यूमेंट आपको भेजना है और दोस्तों स्पीड पोस्ट में भेजना ताकि टाइम पे पहुंच जाए और आपको इसको ट्रैक भी कर सकते हो। आपको आवेदन पत्र के साथ में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट भेजने हैं वो देख लीजिएगा। आवेदन पत्र आपको किस फॉर्मेट में भेजना है वो भी अभी आपको मैं बताऊंगा। तो दोस्तों जो आपके एजुकेशनल सर्टिफिकेट है वो आपको भेजना है। जन्म तिथि हेतु टेंथ की मार्कशीट आपको लगाना है। एक अतिरिक्त पासपोर्ट साइज का फोटो आपको भेजना है। मूल निवास जाति प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी आपको लगाना है। आधार कार्ड वोटर कार्ड की फोटोकॉपी आपको लगाना है।
अनुभव प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी लगाना। अगर आप भूतपूर्व सैनिक हो, जो नीचे वाली दोनों पोस्ट है उसके ऊपर आप form भर सकते हो। नेक्स्ट आपको दोस्तों क्या करना है उसके लिए भी बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम चलते हैं दोस्तों इसका जो लिफाफा है उसके ऊपर कि लिफाफा आपको कैसे भरना है form लगा के। form का भी दोस्तों फॉर्मेट मैं आपको बता दूंगा कि किस प्रकार का फॉर्मेट इसके अंदर भरा जाता है। तो आपको दोस्तों जो लिफाफा आप भरोगे form भर के, तो इसी लिफाफे में आपको सारे डॉक्यूमेंट्स डालने होंगे। डॉक्यूमेंट्स के ऊपर टू लगा के आपको लिखना है principal army public school lansdowne district Pauri Garhwal two four six one double five address ये लिख देना है। ये आप form से भी कॉपी कर सकते हो। इसको लिखने के बाद में दोस्तों आपको बैक साइड के अंतर्गत क्या करना है, सेल्फ एड्रेस, खुद का एड्रेस आपको लिखना है। जैसे आपका नाम कुछ भी हो, जो नाम आपका होता है उसके बाद में सनोप लगा के आपने पिताजी का नाम लिखना है और पूरा एड्रेस लिखना है। एड्रेस के अंतर्गत आपका डिस्ट्रिक्ट हो गया, स्टेट हो गया, पिन कोड नंबर हो गया, इसके अलावा आपका मोबाइल नंबर पक्का इसमें मेंशन करना है। ये मेंशन करने के बाद में दोस्तों आपको चलता हूँ एक बार वापस इसके अंतर्गत जरूरी जो बातें हैं वो आपको मैं बता देता हूँ। तो लिफाफे के ऊपर आपको मैंने लिखवा दिया कि application for the post of लिखनी है। जिस भी पोस्ट के लिए आप दोस्तों form भरना चाहते हो उस पोस्ट का आपको सिंपली नाम लिखना है। सभी आवेदन में किसी भी प्रकार की कटिंग और ओवर राइटिंग नहीं करना है। लिफाफे में एक लिफाफे में एक ही आवेदन आपको भरना है। अगर आप अलग अलग पोस्ट के लिए form भरना चाहते हो तो अलग अलग लिफाफा आपको भर के भेजना होगा। जो शॉर्टलिस्ट आवेदक होंगे दोस्तों उनको ईमेल के माध्यम से या फ़ोन करके आपको बुलाया जाएगा जो कैंडिडेट है उनके लिए। इसके अलावा दोस्तों भर्ती से संबंधित जो भी अधिकार है वो हम जो army public school lansdowne है उनके आधार पर होंगे। जो एक से लेकर नौ है उसके अंतर्गत थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस भी आपको होना चाहिए। साथ ही साथ ये vacancy मैं बता देना चाहता हूँ कि ये vacancy जो आपकी रहने वाली है वो संविदा के आधार पर रहने वाली है। आप बाद में बोलेगा कि हमको बताया नहीं, तो मैं पहले ही आपको क्लियर कर देता हूँ। जो army public school का form होगा दोस्तों वो आपको ई मित्र सेंटर या दोस्तों मैं साइट आपको मेंशन कर दूंगा कमेंट सेक्शन में, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। बेसिकली आपको दोस्तों जो आप form भरो तो इस प्रकार आपको form भरना है। राइट साइड में आपकी फ़ोटो लगाना है उसके ऊपर और सिग्नेचर कर देने हैं। उसके बाद में दोस्तों आपको पूरा जो form होगा वो बड़े अक्षरों में भरना है, यानी कैपिटल लेटर के अंतर्गत आपको form होना चाहिए। जिस प्रकार आपका नाम मांगा जाता है तो नाम, पिताजी का नाम, डेट ऑफ बर्थ, राष्ट्रीयता आपकी क्या है, धर्म आपका कौन सा है, आपकी कैटेगरी क्या है, जो भी आपसे जानकारी मांगी जाती है वो जानकारी आपको भर देना है और प्लेस और डेट डालना है। दोस्तों इसका फॉर्मेट छोटा है तो आपको जो रियल form मिलेगा उसका form एक या दो पेज का होने वाला है। तो इसके अंतर्गत अगर आपको कुछ भी जानकारी और चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़कर हमसे ले सकते हैं। कैसा लगा वीडियो बताएगा जरूर। फिलहाल इतने।